हेलो गाइस, आप देख रहे हैं SK11 expert का यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो आपको कल अर्ली मॉर्निंग में यहाँ पर Queensland women versus Western Australia women के बीच में ऑस्ट्रेलियन डोमेस्टिक वुमेन्स ODD से फोर्टीथ मैच जो आपको खिलाया था दिखने वाला है, इस मैच के बारे में एकदम अच्छे से डिटेल में बात करने वाले हैं। इस मैच की पूरी जानकारी गाइस आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। दोनों टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैच रहने वाला है, ठीक है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा क्यों रहने वाला है दोनों टीम के लिए इंपॉर्टेंट मैच। बाकी गाइस दोनों टीम का स्क्वाड भी अनाउंस हो चुका है, तो हम वो भी देखेंगे क्या चेंजेस हैं दोनों टीम में। अ, अभी तक का इस सीजन का स्टैट्स देखेंगे सारे प्लेयर्स का, लास्ट सीजन का भी स्टैट्स डिस्कस करेंगे, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में मैं बताऊंगा। बेसिकली गाइस इस मैच के रिलेटेड पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच के फाइनल टीम अपडेट के लिए हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको हमारे Telegram Channel का लिंक इस वीडियो, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर सिंपली हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम नहीं करता है, फिर आपको अपने टेलीग्राम में जाना है, सर्च करना है at the rate S K eleven expert, capital letter में आप सर्च करिएगा विदाउट स्पेस। उसके बाद आपको हमारा ओरिजिनल Telegram Channel मिल जाएगा, उसमें आपको ज्वाइन कर लेना है। अब चलिए गाइस मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर हम क्वींसलैंड वुमेन के बारे में बात करते हैं। तो गाइस क्वींसलैंड वुमेन की टीम अभी तक 10 मैचेस में से 6 मैचेस जीती है, 3 मैचेस हारी है और एक मैच उनका नो रिजल्ट में गया है, ठीक है। और ये मैच अगर ये टीम जीत जाती है फिर ये फाइनल में जगह बना लेगी, ठीक है। टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। और यहाँ पर इस मैच में इनके अगर ये जीत जाती है तो फाइनल में डायरेक्टली पहुंच जाएगी, ठीक है। और इनका गाइज अगर मैं स्क्वाड देखूं तो कुछ इस तरीके का स्क्वाड अनाउंस हुआ है। लास्ट मैच में जेस जोनासेन खेली थी, लेकिन इस मैच के लिए वो अवेलेबल नहीं है, तो उन पर आपको ध्यान नहीं देना है, ठीक है। इनका 14 मेंबर का स्क्वाड अनाउंस हुआ है, जिसमें से मुझे ये प्लेइंग 11 इनका खेलता दिख रहा है, जिसमें जॉर्जिया रेडमाइने के साथ आ, जॉर्जिया वॉल ओपनिंग करते दिखेगी, 1 down Charlie Knott, 2 down पर लॉरेन विनफील्ड हिन, 3 डाउन पर Grace Harris, 4 down Laura Harris, 5 down पर मिके-, मिकाइला हिंकले, उसके बाद 6 डाउन पर लूसी हैमिल्टन और फिर 3 bowler Jo Cook, Nicola Hancock and Grace Parsons, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का इनका आपको प्लेइंग 11 खेलता दिख सकता है। बाकी बेंच पर इनके पास साइना जिंजर, कटनी सिपल, इनकी भी वापसी हो गई है टीम में, तो टीम चाहे तो कटनी सिपल को भी खिला सकती है और साथ में रूथ जॉनसन भी है, ठीक है। अब गाइज अगर आप दसों मैचेस के यहाँ पर स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो रेडमाइने जो इस टीम की सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट बैटर है, ये अच्छा खेली है, 61, 61, 37, 112, 43, 55, 45। तो इन्होंने बहुत कंसिस्टेंटली लगभग सा-, सारे मैचेस में स्को-, स्कोरिंग की है। बाकी जॉर्जिया वॉल भी अच्छा खेली है गाइस, 65, hundred and one, sixty nine not out, ठीक है। तीन इनिंग इनकी भी अच्छी आई है, साथ में अट्ठाईस ओवर की बॉलिंग में इनके पास दो विकेट्स भी हैं। चार्ली नॉट का देखेंगे तो ये भी अच्छा खेली है, फोर्टी सेवन, उसके अलावा forty five, twenty five not out, thirty, चार इनिंग इनकी भी अच्छी आई है। साथ में इन्होंने छप्पन ओवर की बॉलिंग की है और इनके पास आठ विकेट्स हैं। Winfield Hill forty eight, eleven and twenty one decent रही है। ग्रेस हैरिस एक ही मैच के लिए, सॉरी दो मैच के लिए, लेकिन बैटिंग एक ही मैच में आई है जिसमें एक रन और नौ ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं। हैरिस का देखेंगे forty six, twenty eight, दो इनिंग डिसेंट आई है। हिंकली का देखेंगे थर्टी फाइव, फोर्टी एट, उसके अलावा गाइस फिफ्टी, फोर्टी नाइन, चार इनिंग इनकी भी डिसेंट आई है। हैमिल्टन एक थर्टी थ्री की डिसेंट इनिंग आई है, साथ में चौदह ओवर की बॉलिंग में इनके पास दो विकेट्स हैं। जोकू के पास उनसठ ओवर की बॉलिंग में बारह विकेट्स हैं, इनकी भी इस मैच में वापसी होगी प्लेइंग इलेवन में। हैंगकॉन्ग के पास पैंसठ ओवर की बॉलिंग में आठ विकेट्स हैं और पार्सन के पास इकहत्तर ओवर की बॉलिंग में पंद्रह विकेट है और ये टीम की अभी तक टॉप विकेट टेकर रही है, ठीक है। बाकी जो बेंच पर प्लेयर है जिंजर, इनके पास बाईस ओवर की बॉलिंग में चार विकेट है, साथ में thirty five and thirty seven दो डिसेंट स्कोर्स हैं। सिपल के पास उनतीस ओवर की बॉलिंग में तेरह विकेट है, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो ये गाइस हमने दसों मैचेस का स्टैट्स देख लिया। अब एक बार लास्ट सीजन का भी स्टैट्स देख लीजिए। ये आपके सामने गाइस क्वींसलैंड वुमेन के प्लेयर्स का लास्ट सीजन का स्टैट्स है। अगर आप लास्ट सीजन के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो लास्ट सीजन के इनकी top run scorer Georgia Voll रही थी, ठीक है। फिर जो कुक का नाम आता है, लेकिन इस सीजन जो कुक ज़्यादा बैटिंग से कुछ खास नहीं कर पाई है। फिर हिंकले का, फिर Charlie Knott, Redmayne, Courtney Sippel, Ginger and Jonassen. Jonassen available नहीं है तो उन पर ध्यान नहीं देना है। विकेट्स में कटनी सिपल लास्ट सीजन की टॉप विकेट टेकर थी, तो अगर इनकी प्लेइंग इलेवन में वापसी होती है तो इनका ध्यान रखिएगा। बाकी पार्सन ने भी अच्छी विकेटें निकाली थी। फिर निकोला हैंको का नाम आता है, फिर चार्ली नॉट का, जोनेसन अवेलेबल नहीं है और जो कुक का डिसेंट ही रहा था, ठीक है। तो ये गाइस हमने लास्ट सीजन का भी स्टैट्स देख लिया। अब एक बार इंपॉर्टेंट प्लेयर मैं बता देता हूँ इस टीम से। तो गाइस इस टीम की तरफ से यहाँ पर जो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकती है उनमें आती है Georgia Redmayne, Georgia Voll, Charlie Knott, उसके अलावा गाइस यहाँ पर विनफील्ड हिल, ग्रेस हैरिस, और नीचे से अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर ग्रेस पार्सन, ठीक है, एंड गाइज यहाँ पर जो कुक, ठीक है। ये कुछ इनकी इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकती है जिन पर आप स्पेशल फोकस कर सकते हैं। अब चलिए गाइज हम दूसरी टीम यहाँ पर वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वुमेन पर आते हैं। तो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वुमेन के लिए डू और डाई मैच रहने वाला है। आगे के इनके दोनों मैचेस जीतने होंगे तभी जाकर ये क्वालिफाई करेगी गाइज, ठीक है। तो उनका लिए डू और डाई मैच है, देखते हैं इनका परफॉर्मेंस क्या, कैसा आता है इस मैच में। वैसे इनकी भी टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गाइस और ये टीम भी अच्छा कर सकती है। और अगर आप इनका स्क्वाड देखेंगे तो इनका थर्टीन मेंबर का स्क्वाड अनाउंस हुआ है, जिसमें से अलाना किंग का नाम नहीं है जो लास्ट मैचेस खेल रही थी, तो ये इस मैच के लेवल अवेलेबल नहीं है, तो आपको इन पर ध्यान नहीं देना है। बाकी मेरे हिसाब से सेम मैनोली और पॉपी स्टॉकल इनके ना के बराबर खेलने के चांसेस हैं, ये बेंच पर रह सकती है और कुछ इस तरीके का आपको प्लेइंग इलेवन खेलता दिख सकता है, ठीक है। तो इनके लिए गाइस आपको क्लोए पिपारो इनकी कैप्टन ओपनिंग करते दिख सकती है, मैडी डार्क के साथ वन डाउन आ सकती है, मथिल्डा कार्मिकेल टू डाउन पर लीसा ग्रिफिथ, थ्री डाउन पर एमी एडगर, फोर डाउन पर एमी जोन्स, फाइव डाउन पर पाइपा क्लेरी, सिक्स डाउन पर क्लोए एंसवर्थ, उसके अलावा फिर गाइस तीन bowler Lily Mills, Britcliffe and Pascal, ठीक है।
अब गाइज अगर आप दसों मैचेस के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो पिपारो इनकी कैप्टन बहुत अच्छा खेली है, यहाँ पर 98 not out, 104, 58, 79 not out, 42। तो इनकी पांच इनिंग काफ़ी अच्छी आई है, बहुत कंसिस्टेंट बैटर है, हर सीजन अच्छा खेलती है। बाकी Maddy Darke young talented player है, उभरती हुई, ये भी काफ़ी अच्छा खेली है, 76 not out, 55, 47, 60 not out, 71 not out. उसके अलावा गाइज लास्ट चार इनिंग उतना अच्छा नहीं रहा है, लेकिन स्टार्ट मिला है फिर भी, लेकिन ऑलरेडी गाइज ये पांच इनिंग अच्छा खेल चुकी है। बाकी कार्मिकल इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, 57 not out. उसके अलावा 30, 104, 104, चार इनिंग इनकी भी अच्छी है। लिसा ग्रिफिथ ये भी ठीक रही है, 45 not out, 32, 24, 20, 35, 20। तो लगभग हर मैच में इनको भी स्टार्ट मिला है, बस ज़्यादा कन्वर्ट नहीं कर पाई है। एमी एडगर इस टीम की सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है और बहुत क्वालिटी वाली प्लेयर है, हर सीजन इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा आता है गाइस, बैटिंग बॉलिंग दोनों से। इस सीजन भी देखेंगे तो 33, उसके अलावा 51, 42, 42, चार इनिंग अच्छी आई है, साथ में 75 ओवर, ओवर की बॉलिंग में इनके पास 14 विकेट्स भी है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी, इनका ध्यान रखिएगा। एमी जोन्स एक ही मैच के लिए इंग्लैंड वुमेन से आती है, जिसमें 42 रन इन्होंने किए हैं, ठीक है। बाकी पाइपा क्लेरी रन्स भी कर सकती है, ज़्यादा किया नहीं लेकिन कर सकती है, कैपेबल है, लेकिन बॉलिंग में इन्होंने काफ़ी अच्छी कराई है, 14 विकेट्स हैं इनके पास चौरासी ओवर की बॉलिंग में। वहीं एंसवर्थ के पास चौवन ओवर की बॉलिंग में 8 विकेट्स हैं, लिली मिल्स के पास अठहत्तर ओवर की बॉलिंग में 14 विकेट्स, ब्रिटली के पास उनचालीस ओवर की बॉलिंग में 9 विकेट और पेस्टल के पास तिरपन ओवर की बॉलिंग में 11 विकेट्स हैं, ठीक है। तो ये इनका अभी तक गाइस दस मैच, दसों मैचेस का लेखा जोखा रहा है। अब एक बार लास्ट सीजन के स्टैट्स पर भी आते हैं, तो ये गाइज आप वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वुमेन का लास्ट सीजन का स्टैट्स देख सकते हैं। अगर आप लास्ट सीजन के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो इनकी top run scorer Chloe Piparo रही थी, फिर मैडी डार्क का नाम आता है, फिर कार्मिकेल का, मुनी अभी अवेलेबल नहीं है, फिर एमी एडगर का एंड लीसा ग्रिफिथ का। विकेट्स में देखेंगी, देखेंगे तो लीसा यहाँ पर लिली मिल्स इनकी टॉप विकेट टेकर रही थी, फिर एमी एडगर का नाम आता है, फिर पाइपा क्लेरी का, अलाना किंग अवेलेबल है नहीं, और फिर ब्रिट क्लिप, ब्रिट क्लिप का, ठीक है। तो ये गाइज आपने लास्ट सीजन का भी स्टैट्स देख लिया। अब एक बार इस टीम से भी जो इनके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकती है उनके बारे में बता देता हूँ। तो गाइज इस टीम से पिपारो, मैडी डार्क, उसके अलावा Carmichael, Amy Edgar, Amy Jones, Pippa Cleary, Lily Mills and Pastel, ठीक है। ये कुछ इनकी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकती है जिन पर आप स्पेशल फोकस कर सकते हैं। तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी डेटा, स्टैट्स, क्या प्लेइंग 11 खेल सकता है, इस सीजन का, यहाँ पर इस सीजन का स्टैट्स, लास्ट सीजन का स्टैट्स, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स, जो भी मुझे बताना था सब कुछ मैंने एकदम अच्छे से आपको डिटेल में बता दिया है। तो अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी ड्रीम इलेवन की टीम डिस्कस कर लेते हैं।
सबसे पहले गाइज यहाँ पर हम विकेट कीपर सेक्शन पर आते हैं, जहाँ पर आपको तीन काफ़ी अच्छी प्लेयर खेलती दिखेगी। सबसे पहले आपको मिलेगी लॉरेन वेलफील्ड हिल, जो कि इंग्लैंड वुमेन से आती है, काफ़ी अच्छी प्लेयर है। आ, आपने इनको इंग्लैंड वुमेन के लिए भी खेलते देखा होगा, साथ में डिफरेंट टी ट्वेंटी लीग्स में भी, ठीक है। यहाँ पर विकेट कीपिंग नहीं कर रही है, आपको थ्री डाउन पर दिख जाएगी खेलते हुए, डिफरेंशियल में रहेगी गाइस। स्मॉल लीग में अभी के लिए रेड माइने, मैडी डार्क दोनों बहुत अच्छा खेली है, दोनों कंसिस्टेंट बैटर हैं, दोनों ओपनिंग के साथ आपको विकेट कीपिंग करती दिखेगी, दोनों इंपॉर्टेंट है, तो मैं दोनों प्लेयर को टीम में लेके जाऊँगा, ठीक है। विनफील्ड हिल आपके लिए बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकती है, ठीक है। बाकी यहाँ पर एक और प्लेयर है एमी जोन्स, इंग्लैंड वुमेन से आती है, आ, उनकी रेगुलर विकेट कीपर बैटर है गाइस, सारे फॉर्मेट में खेलती है, अच्छी प्लेयर है, ये भी आपके डिफरेंशियल में आएगी गाइस, लेकिन इनको मैं ज़्यादा ग्रैंड लीग में आपको रिकमेंड करूंगा ट्राई करने के लिए। बाकी पॉप यहाँ पर पी स्टॉकल इनके ना के बराबर खेलने के चांसेस हैं। अब आ जाते हैं गाइस बैटर सेक्शन पर, जहाँ पर सबसे पहले यहाँ से मैं गाइस ग्रेस हैरिस को टीम में लूंगा, जो कि काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं, ऑफ स्पिन आपको डालती दिखेगी, आपने इनको ऑस्ट्रेलिया वुमेन के लिए भी खेलते देखा होगा, ठीक है, और बहुत अच्छा खेलती है डोमेस्टिक में, साथ में आपको रन्स भी करती दिखेगी थ्री, थ्री डाउन पर, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनको मैं जरूर लूंगा। नेक्स्ट मैं पिपारो को लूंगा गाइस, ये भी ये बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट बैटर है, ठीक है, टीम की कैप्टन भी है, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वुमेन की ओपनिंग पर आपको मिलेगी, तो मैं इनको भी टीम में लेके जाऊँगा। नेक्स्ट गाइज यहाँ पर मैं जॉर्जिया वॉल को टीम में लूँगा, ये भी काफ़ी अच्छी प्लेयर है, ठीक है, बैटिंग के साथ कुछ बॉलिंग से भी आपको ये पॉइंट्स दे सकती है, अच्छा के लिए इस सीजन, ठीक है, ओपनिंग पर ये भी आपको मिल जाएगी। बाकी गाइज डिफरेंशियल में तीन पिक्स हैं, ठीक है। सबसे पहले कार्मी के आती है, ठीक है, जो कि काफ़ी अच्छा अच्छी प्लेयर है गाइज, अच्छी पारियाँ भी इन्होंने खेली है, आपको मिल जाएगी वन डाउन पर, ठीक है, तो ये एक डिफरेंशियल में है। लिसा ग्रिफिथ, ये भी इनको भी हर मैच में लगभग स्टार्ट मिला है, ठीक है, तो ये भी इनका भी सिलेक्शन कुछ भी नहीं है, डिफरेंशियल में आ जाएगी। हिंगले का थोड़ा बैटिंग ऑर्डर नीचे, वैसे प्लेयर ये भी खराब नहीं है, ग्रैंड लीग टीम में आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं, और ज़्यादा प्लेयर यहाँ पर है नहीं। हैरिस है गाइस, लेकिन मैं अभी उनको ज़्यादा सजेस्ट नहीं करने वाला, ठीक है, उनसे बेटर आपके लिए डिफरेंशियल में यहाँ पर ग्रिफिथ एंड कार्मिकेल हो सकती है, ठीक है। अब आ जाते हैं गाइस बैटर सेक्शन पर, सॉरी ऑलराउंडर सेक्शन पर। यहाँ पर आपको बहुत अच्छी अच्छी प्लेयर दिख जाएगी। यहाँ पर मैं सबसे पहले पाइपा क्लेरी को लूँगा, फिर नॉट को मैं लूँगा, ठीक है, एमी एडगर को लूँगा। उसके अलावा गाइस इस मैच में जो कुक की भी वापसी हो सकती है, हाई चांसेस हैं, ठीक है, मैंने प्लेइंग इलेवन में इनका नाम भी रखा है, तो इनकी वापसी हो होती है तो हम इनको भी टीम में लेंगे गाइस, काफ़ी अच्छी ये भी बॉलिंग ऑलराउंडर है, ठीक है। बाकी एंसवर्थ है, ये भी खराब प्लेयर नहीं है, आपके लिए डिफरेंशियल में आ जाएगी, ज़्यादा रोल बॉलिंग से रहेगा लेकिन कुछ रन्स भी कर सकती है, ठीक है। लेकिन अभी के लिए ये तीनों तो ऑलराउंडर को आपको लेना मस्ट है गाइस, ठीक है। पाइपा क्लेरी का ज़्यादा रोल बॉलिंग से रहेगा लेकिन रन्स कर सकती है। चार्ली नॉट बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस देगी। एडगर तो यहाँ पर टीम की सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है, ऑलरेडी आपको बताया, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कमाल कर सकती है, ठीक है। बाकी कटनी सिपल है फास्ट बॉलर, ये भी अगर खेलती है तो ये भी अच्छी डिफरेंशियल में आएगी गाइस, विकेट टेकर है जेन्युइन, ठीक है, तो इनका भी आप ध्यान रखिएगा।
और यहाँ पर मैं ज़्यादा किसी को नहीं सजेस्ट करूँगा। आज आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर, जहाँ पर जोनेसन इस मैच के लिए अवेलेबल नहीं है, अलाना किंग भी अवेलेबल नहीं है, तो ध्यान नहीं देना है, ठीक है। यहाँ पर जो बॉलर अवेलेबल हैं उनमें आती है लिली मिल्स, जो कि बहुत अच्छी स्पिन बॉलर है गाइस, टॉप विकेट टेकर है, काफ़ी विकेट निकालती है। लास्ट सीजन की भी टॉप विकेट टेकर थी, इस सीजन भी काफ़ी विकेटें निकाल रही है, तो इनको लेना बनता है गाइस। फिर नेक्स्ट यहाँ पर आती है एक और काफ़ी अच्छी विकेट टेकर ग्रेस पार्सन, ये भी स्पिन बॉलर है, काफ़ी विकेटें ये भी लेती है, इस सीजन भी काफ़ी विकेटें इन्होंने निकाली है गाइस, तो मैं इनको भी टीम में जगह दे रहा हूँ। सिलेक्शन पर मत जाइए, इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। बाकी फिर आपके पास डिफरेंशियल में आती है पेस्टल, काफ़ी अच्छी फास्ट बॉलर है, एक्सपीरियंस है, आपने इनको विमेंस बिग बैश लीग में, उसके अलावा डोमेस्टिक में काफ़ी अच्छा करते देखा होगा, तो ये आपके लिए एक डिफरेंशियल में आ जाएगी। और गाइज यहाँ पर एक ब्रिट क्लिप भी है, ये भी डिफरेंशियल में आएगी गाइज, ठीक है, इनका भी परफॉर्मेंस ठीक रहा है, तो ये आपके लिए एक डिफरेंशियल में आएगी। हैमिल्टन को मैं अभी ज़्यादा नहीं सजेस्ट करने वाला, ठीक है। निकोला हैंकॉन्ग भी है, काफ़ी एक्सपीरियंस फास्ट बॉलर, आप चाहें तो इनको भी टीम में ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं उनसे ऊपर आपको पेस्टल एंड ब्रिट क्लिफ इनको रिकमेंड कर सकता हूँ, ठीक है। नो डाउट हैंकॉन्ग भी खराब नहीं है, आप उनको भी ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको उनसे ऊपर पेस्टल एंड यहाँ पर हैमिल्टन रिकमेंड कर सकता हूँ। अब गाइज अभी हमें टीम में फाइनल प्ले लेना है। अगर मैं ऑप्शन की बात करूँ ना, तो विकेट कीपर सेक्शन में हमारे पास विनफील्ड हिल है, जोन्स है, ठीक है। उसके अलावा गाइज बैटर सेक्शन में कार्मिकेल है, ग्रिफिथ है, चार ऑप्शन हो गई। ऑलराउंडर सेक्शन में जो कुक या सिप्पल में से कोई भी खेलती है तो सिंपली मैं उनको लूँगा, ज़्यादा नहीं सोचने वाला, ठीक है। लेकिन वो खेलती है तब हम देखेंगे, अभी हम उनको ऑप्शन में नहीं रख रहे। और बॉलिंग सेक्शन से हमारे पास यहाँ पर पेस्टल है, हैंकॉन्ग है, तो ये सब कुछ ऑप्शन है गाइस हमारे लिए फाइनल प्लेयर के लिए। अभी के लिए मैं पेस्टल को लेके जा रहा हूँ, ठीक है। तो गाइस ये बन जाता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। अगर मैं सीवीसी के बेस्ट ऑप्शन की बात करूँ ना, तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए जो आपके पास बेस्ट ऑप्शन है उनमें आती है गाइस यहाँ पर एमी एडगर, ठीक है, ग्रेस हैरिस, उसके अलावा गाइस चार्ली नॉट, ये तीनों ऑलराउंडर सबसे बेस्ट मेरे हिसाब से सीवीसी का ऑप्शन है। इनके अलावा भी अगर आपको किसी को ट्राई करना हो फिर मैं रेड माइनो को रिकमेंड कर सकता हूँ, जो कि बहुत कंसिस्टेंट बैटर है। और ग्रैंड लीग और मिनी ग्रैंड लीग के लिए आपके पास पाइपा क्लेरे, ठीक है। उसके अलावा गाइस यहाँ पर लिली मिल्स, ये दोनों ग्रैंड लीग में आपके लिए अच्छी सीवीसी के ऑप्शन बन सकती है। बाकी अगर आप अभी के लिए मुझसे पूछेंगे तो कैप्टनसी मैं यहाँ पर देने वाला हूँ गाइस एमी एडगर को, यहाँ पर मैं ज़्यादा नहीं सोचने वाला। वाइस कैप्टनसी मैं थोड़ा सोच रहा था Charlie Knott and Grace Harris में, लेकिन अभी के लिए मैं ग्रेस हैरिस को इसलिए वीसी दे रहा हूँ गाइस क्योंकि जब से ग्रेस हैरिस आई है थोड़े से बॉलिंग के ओवर कटे हैं चार्ली नॉट के, जिसके चलते मैं ग्रेस हैरिस को वीसी कर रहा हूँ। वो ज़्यादा बॉलिंग कर रही है as compare to Charlie Knott, ठीक है। लेकिन आप चाहें तो चार्ली नॉट को भी वीसी कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस ये बनता है अभी के लिए हमारे टीम का प्रीव्यू। आपको कुछ भी टीम में चेंजेस करना हो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, सब कुछ मैंने एकदम अच्छे से आपको डिटेल में बता दिया है। बाकी फाइनल टीम अपडेट आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी, तो अगर आप वहाँ पर ज्वाइन नहीं हुए तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करिए, हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन करिए, वहाँ पर मैं आपको अर्ली मॉर्निंग में फाइनल टीम अपडेट देने की यहाँ पर फुल ट्राई करने वाला हूँ। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही गाइस, होपफुली वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें ताकि आपको आने ऐसे ही आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बहुत जल्द गाइस मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।